हे प्रभु, मुझे असत्य से सत्य की ओर ले चलो, मुझे अंधकार से प्रकाश की ओर ले चलो, मुझे मृत्यु से अमरता की ओर ले चलो। दोस्तों, इसे आप क्या कहोगे? एक सुक्ति या मंत्र या फिर जीवन जीने का एक तरीका, चाहे आप कुछ भी कह लें, लेकिन ज़रूरी है इस जीवन को जीना। दोस्तों, जब यहाँ बात आ ही गई है जीवन जीने की तो मैं आपको बता देता हूँ कि आज हमारा टॉपिक सनातन धर्म है। सनातन, यह शब्द सुनते ही हम सबके मन में सवाल उठता है कि आखिर इस शब्द का असली मतलब क्या है। दोस्तों, यह सिर्फ़ एक शब्द मात्र नहीं है और इसकी व्याख्या करना इतना भी आसान कार्य नहीं है। सनातन जिसका मतलब है शाश्वत, जिसका ना ही प्रारंभ है और ना ही जिसका कभी अंत होगा, जो कि समय से भी परे है। आपने कई बार यह सुना होगा कि धर्म की जय हो, अधर्म का विनाश हो, प्राणियों में सद्भावना हो, विश्व का कल्याण हो, गौ माता की जय हो। दोस्तों, यह कहीं और नहीं, हमें बस अपने सनातन धर्म में ही सुनने को मिल सकता है, जिसमें धर्म के साथ साथ हर प्राणी, विश्व और पशु तक के कल्याण की कामना की जाती है। इसीलिए तो कहते हैं, सत्य सनातन धर्म की जय। सनातन सिर्फ़ एक धर्म नहीं है, यह समस्त जन की पहचान है। यह हमें जीवन जीने का तरीका सिखाता है, जो हमें ईश्वर, आत्मा और मोक्ष को तत्व और ध्यान से जानने का मार्ग दर्शाता है। दुनिया में ना जाने कितने ही पंथ और मज़हब होंगे जिनको किसी न किसी के द्वारा बनाया गया होगा। कई सभ्यता आई और लुप्त हो गई, पर जो अरबों वर्षों से शाश्वत है, वही सनातन है। मानव की उत्पत्ति से पहले भी सनातन था और मानव के बाद भी इसका अस्तित्व रहेगा। तो मित्रों, शुरू करते हैं हम आज के अपने सनातन धर्म को और भी विस्तार से जानने की मुहिम को। सनातन का अर्थ है सदा के लिए। जिन बातों का शाश्वत महत्व होता है, उसी को सनातन कहा जाता है। वैदिक और हिंदू धर्म को भी सनातन धर्म से जोड़ा जाता है। यह दोनों सनातन से बिल्कुल भी पृथक नहीं है, क्योंकि हमारे वेदों से ही हमें काफ़ी कुछ सनातन के बारे में जानने को मिलता है। दोस्तों, वैसे तो सनातन के मूल तत्व सत्य, अहिंसा, दया, क्षमा, दान, तप, जाप, यम, नियम इत्यादि है। लेकिन बस इतना ही कहकर हम महान सनातन की व्यापकता को नकार नहीं सकते। तो चलिए आगे बढ़कर और समझते हैं सनातन धर्म के बारे में। इस संसार में बस सनातन ही एकमात्र ऐसा धर्म है जहां ईश्वर के साथ साथ पेड़ पौधों, पशु पक्षी, फल सब्जियों तक को पूजा जाता है। जैसे आपने देखा होगा, हमारे धर्म में बरगद, तुलसी आदि की बहुत ही पूजा की जाती है। इसको हम सिर्फ़ धर्म से ना जोड़ते हुए विज्ञान के हिसाब से भी देखें तो बरगद हमें सबसे अधिक ऑक्सीजन प्रदान करता है। आज के विज्ञान से पहले भी हमारे पूर्वज इन सब चीज़ों का महत्व समझते थे, इसीलिए आज भी इनको पूजा जाता है। एकमात्र हिंदू सनातन धर्म में जानवरों को पूजा जाता है, क्योंकि हम जानते हैं कि प्रकृति का अगर संतुलन बिगड़ गया तो इंसान का जीवन भी किसी काम का नहीं रहेगा। जिस तरह गाय को हम पूजते हैं, उसके बदले में हमें उनसे दूध, गोबर आदि प्राप्त करते हैं।
हमारे धर्म में ईश्वर ने स्वयं ही न जाने कितने अवतार लेकर हमें पशुओं का महत्व समझाया है, जिसमें हम भगवान नरसिंह अवतार और वराह अवतार को देख सकते हैं और हमारे जितने भी भगवान हैं, उन सबके वाहन भी पशु ही हैं। अब अगर किसी भी तीज त्योहार को देखें तो हम उसमें फल सब्जियों को प्रसाद के प्रतीक के रूप में भेंट करते हैं। दोस्तों, इसको भी अगर आप विज्ञान की दृष्टि से देखें तो फल हमारे शरीर के लिए कितने लाभकारी हैं, जैसे आंवला हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाने में मदद करता है। भारत में आपने देखा होगा कि हर साल कई स्थानों पर आंवला नवमी पर महिलाएं आंवला की पूजा करती हैं। सनातन हमारा स्वदेशी है, यह कहीं बाहर से आए किसी आक्रांता द्वारा थोपा गया धर्म नहीं है, क्योंकि यह हमेशा से ही संसार में मौजूद था। संसार की हम वो पहली संस्कृति है जिसने दुनिया को तारों की भाषा सिखाई, जहां विज्ञान कई सौ वर्ष पूर्व अपना कैलेंडर बना पाया और हम कई हजारों वर्षों से तारों की दिशा देख के बता देते थे कि कब पूर्णिमा है और कब अमावस्या। हमारे हिंदू पांचांग आज भी इस बात की पुष्टि करते हैं और हमारी महानता को व्याप्त करते हैं। विज्ञान आज मशीनों की मदद से बता पाया है कि हमारे सौर मंडल में कितने ग्रह हैं और पृथ्वी का आकार गोल है। पर दोस्तों, आप यकीन नहीं करोगे, जो हम आमतौर पर अपने घरों में किसी विशेष पूजा में जो नवग्रह बनाते हैं, वह उसी बात का प्रतीक है कि हम सब यह बातें तो पहले से ही जानते हैं। और आप सबने भगवान विष्णु के वराह अवतार को कभी न कहीं तस्वीर माध्यम से जरूर देखा होगा और उनके दांतों में पृथ्वी को फंसाए चित्रित किया होता है। तो इस बात पर आपने कभी ध्यान दिया है कि उसका आकार क्या है? दोस्तों, वह भी गोल आकार में दर्शाया गया है। तो हम यह सब तथ्य पहले से ही जानते हैं कि हमारा सौर मंडल कैसा दिखाई देता है और आपको हमने इससे जुड़े कुछ प्रमाण भी दे दिए हैं। सनातन जितना सरल दिखाई पड़ता है उतना ही जटिल भी है। इसको मानने वाले अपने जीवन को बिना किसी लोभ, लालच, ईर्ष्या, द्वेष इत्यादि के बिना जीते हैं। दोस्तों, हम इस धरती पर Sanatana Dharma को मानने वाले लोग हैं, जहां भगवान ने स्वयं जन्म लिया हमें जीवन का पाठ सिखाने के लिए, और हमें अपने Sanatana Dharma पर गर्व होना चाहिए। तो यह था Sanatana Dharma पर पहला पाठ, जिसमें हमने आपको बहुत कुछ तथ्य बताए। अगर आप इसके अगले भाग को भी जानना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक कर कमेंट्स में हमें जरूर बताएं। अगले भाग में हम आपको और भी विस्तार से Sanatana Dharma की मुख्य शिक्षाएं और कई रोचक तथ्य बताने का प्रयास करेंगे। और अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद।